हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे ordered list के बारे में, जिसको बोला जाता है ओ एल। तो इसको हम यहाँ पे डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन जानते हैं। तो ordered list इसकी डेफिनेशन है, ordered list are numbered in some fashion. An ordered list start with the tag O L and ends with O L. तो ordered list का जो स्टार्टिंग टैग होता है वो ओ एल होता है और जो एंड टैग होता है वो ओ एल होता है। ये फॉरवर्ड स्लैश लगाएंगे और ओ एल लिखेंगे। Each list item start with the tag L I. जो लिस्ट आइटम स्टार्ट होती है वो एल आई से होती है, जिसको बोला जाता है list item. The attribute that can be specified with the L I are types control the numbering scheme to be used. तो यहाँ पे सबसे पहला दिया गया है टाइप is equal to one. अगर हमने कुछ लिस्ट आइटम लिखी हुई है और हम चाहते हैं कि वहाँ पे वन टू थ्री इस हिसाब से वहाँ पे नंबरिंग आए, तो हम लिखेंगे type is equal to one will give continue numbers one two three. तो अगर हमने टाइप is equal to one लिखा हुआ है तो हमारे पास यहाँ पे ये नंबर्स आ जाएंगे वन टू थ्री। इसके बाद है टाइप is equal to A. अगर हम चाहते हैं कि जो लिस्ट आइटम है वो ए से स्टार्ट हो, जैसे ए बी सी डी इस हिसाब से आए, तो हम लिखेंगे type is equal to A will give upper case letters A B C इस हिसाब से आएगा। Type is equal to A, ये लोअर केस लेटर लिखा हुआ है, will give lower case letter A B C. अगर हम चाहते हैं कि लोअर केस लेटर में ए बी सी इस हिसाब से लिस्ट आइटम आए तो हम ये यूज़ करेंगे type is equal to A. इसके बाद है टाइप is equal to one, ये रोमन का है, will give Roman numbers. अगर हम चाहते हैं कि रोमन में काउंटिंग आए तो हम लिखेंगे type is equal to one, Roman में वन लिखेंगे तो इस हिसाब से आएगा, जो लिस्ट आइटम बन के आएगी वो रोमन में आएगी, वन टू थ्री इस हिसाब से आएगी। इसके बाद ये एग्जांपल है, जैसे यहाँ पे हमने लिखा हुआ है ओ एल, ओ एल का मतलब है ordered list. यहाँ पे हमने स्टार्ट की हुई है, जैसे लिस्ट आइटम हमने पहले लिखी हुई है फ्लोपी, इसके बाद लिस्ट आइटम माउस लिखा हुआ है, इसके बाद लिस्ट आइटम कीबोर्ड लिखा हुआ है, इसके बाद ओ एल को बंद किया हुआ है। इसके बाद जब हम इसकी आउटपुट देखेंगे तो ये जो नंबरिंग आएगी वो वन टू थ्री इस हिसाब से आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि ओ एल में जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है वन टू थ्री फोर इस हिसाब से आती है। तो जब हम इसकी आउटपुट देखेंगे, ये जो ऊपर हमने लिस्ट आइटम लिखी हुई है, तो यहाँ पे वन टू थ्री इस हिसाब से आएगी। ये देखो, जब आउटपुट देखेंगे तो यहाँ पे फ्लोपी के आगे यहाँ पे वन आ जाएगा, इसके बाद माउस के आगे यहाँ पे टू आएगा, इसके बाद कीबोर्ड के आगे यहाँ पे थ्री आएगा। अगर और भी हमने यहाँ पे लिस्ट आइटम लिखी हुई है तो यहाँ पे ये काउंटिंग आ जाएगी, वन टू थ्री फोर इस हिसाब से आ जाएगी। इसके बाद एग्जांपल है, अगर हमारे पास ऐसा लिखा हो O L type is equal to one start is equal to four, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि ओ एल टाइप ये जो है वो नंबर से स्टार्ट हो और स्टार्ट कहाँ से हो? फोर से। तो इससे क्या होगा, जो यहाँ पे स्टार्टिंग जो नंबर आएगा वो फोर से होगा, फोर फाइव सिक्स इस हिसाब से आएगा। इसके बाद ये देखो एल आई लिस्ट आइटम हमने फ्लॉपी लिखी हुई है, सेकंड हमने माउस लिखी हुई है, थर्ड हमने यहाँ पे कीबोर्ड लिखा हुआ है। इसकी जब हम आउटपुट देखेंगे तो आउटपुट में क्या आएगा, ये देखो यहाँ पे हमने ओ एल टाइप क्या लिया हुआ है, यहाँ पे नंबर, नंबर जो है वन है यहाँ पे, और स्टार्ट कहाँ से होना चाहिए, फोर से। तो जब इसकी आउटपुट आएगी तो फ्लॉपी के लिए यहाँ पे फोर आएगा, माउस के लिए यहाँ पे फाइव आएगा, कीबोर्ड के लिए यहाँ पे सिक्स आएगा। इसको करके देखते हैं। ये देखो फ्लॉपी के लिए यहाँ पे फोर से स्टार्ट हुआ, क्योंकि हमने स्टार्ट यहाँ पे फोर से किया हुआ है तो यहाँ से फोर से स्टार्ट हुआ है। इसके बाद माउस के लिए फाइव, इसके बाद कीबोर्ड के लिए सिक्स। इसके बाद अगर हम ये जाते हैं कि ये जो नंबरिंग आई हुई है ये रोमन में आए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे O L type is equal to, यहाँ पे रोमन में वन लिखेंगे, और कहाँ से स्टार्ट हो तो स्टार्ट लिखेंगे इज इक्वल टू, यहाँ पे जैसे फोर से स्टार्ट हो तो यहाँ पे ये देखो जहाँ पे फोर है वहाँ पे रोमन में फोर आएगा, इसके बाद फाइव है तो रोमन में फाइव आएगा, इसके बाद सिक्स है तो रोमन में सिक्स आएगा। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे हमारे पास अपर केस लेटर आए जैसे ए बी सी डी इस हिसाब से, तो हम यहाँ पे लिखेंगे O L type is equal to A. तो ए जो लिखेंगे हम अपर केस लेटर लिखेंगे, तो यहाँ पे क्या आएगा ए बी सी, इस हिसाब से यहाँ पे अपर केस लेटर आएंगे। तो इन सभी का आगे हम प्रैक्टिकल करके देखेंगे नोटपैड में। ये ordered list का एक प्रोग्राम है, create a web page to display order list in H T M L. इसको आगे हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं। इसके बाद ये देखो यहाँ पे हमने नोटपैड में ordered list का एक प्रोग्राम लिखा हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है HTML, इसके बाद हेड टैग लिखा हुआ है, इसके बाद टाइटल टैग लिखा हुआ है, और टाइटल टैग में हमने लिखा हुआ है ordered list. इसके बाद टाइटल टैग को बंद किया हुआ है, हेड टैग को बंद किया हुआ है, बॉडी टैग यहाँ पे स्टार्ट किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे एच वन ये टैग यूज़ किया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है फ्रूट्स। इसके बाद यहाँ पे ordered list टैग यहाँ पे स्टार्ट किया हुआ है, ये देखो ओ एल, ओ एल का मतलब है ordered list. इसके बाद लिस्ट आइटम, एल आई का मतलब है लिस्ट आइटम, ये हमने लिखी हुई है पहले पे एप्पल, सेकंड लिस्ट आइटम है ऑरेंज, थर्ड लिस्ट आइटम है बनाना। इसके बाद यहाँ पे ओ एल को बंद किया हुआ है। इसके बाद नीचे देखो ये वेजिटेबल्स, इसमें भी हमने यहाँ पे ओ एल को स्टार्ट किया हुआ है। इसके बाद लिस्ट आइटम में ऑनियन लिखा हुआ है, इसके बाद लिस्ट आइटम में पटेटोस लिखा हुआ है, इसके बाद लिस्ट आइटम में रेडिश लिखा हुआ है। इसके बाद फिर यहाँ पे ओ एल को बंद किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स ये लिखा हुआ है, इसमें हमने ओ एल यहाँ पे ordered list स्टार्ट की हुई है। यहाँ पे लिस्ट आइटम में लिखा हुआ है कीबोर्ड, सेकंड है लिस्ट आइटम में माउस, थर्ड है लिस्ट आइटम में लाइट पेन। इसके बाद ओ एल को बंद किया हुआ है।
एच वन को बंद किया हुआ है, बॉडी को बंद किया हुआ है और एच टी एम एल tag को बंद किया हुआ है। तो ये हमने ordered list का यहाँ पे प्रोग्राम किया हुआ है। जब हम इसकी आउटपुट देखेंगे तो ये देखो यहाँ पे फ्रूट्स लिखा हुआ है, तो फ्रूट्स में ये जो एप्पल यहाँ पे आ जाएगा वन, ऑरेंज यहाँ पे आ जाएगा टू, बनाना यहाँ पे आ जाएगा थ्री। इसी हिसाब से वेजिटेबल्स में हमने स्टार्ट किया हुआ है, ये देखो ordered list, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो होता है वन टू थ्री फोर, इस हिसाब से यहाँ पे नंबरिंग आती है। तो यहाँ भी हमने लिखा हुआ है एल आई ओनियन, तो यहाँ पे वन आएगा, एल आई पटेटोस यहाँ पे टू आएगा, एल आई रेडिश यहाँ पे थ्री आएगा। इसी हिसाब से यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स हैं, तो यहाँ भी हमने ओ एल ई लिखा हुआ है, तो यहाँ भी वन टू थ्री इस हिसाब से यहाँ पे नंबरिंग आएगी। इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे फाइल पे जाएंगे और यहाँ पे इसको सेव एज करेंगे। सेव एज करने के बाद कहाँ पे सेव करना है, डेस्कटॉप पे सेव करना है। इसके बाद यहाँ पे फाइल नेम देंगे, तो हमने यहाँ पे फाइल नेम दिया बी एन, इसके बाद डॉट एच टी एम एल, यह हमने एक्सटेंशन लगाई। इसके बाद यहाँ पे इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद ये देखो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र में ये यहाँ पे आ गया है। जब हम इसको ओपन करेंगे तो हमें दिखाई देगा कि ये वेब पेज में कैसे दिखाई दे रहा है। इसको यहाँ पे ओपन करेंगे, ये ओपन किया। ओपन करने के बाद ये देखो हमारे पास यहाँ पे ये लिस्ट आ गई। ये देखो फ्रूट्स लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे ये देखो ओ एल स्टार्ट किया था ये, तो यहाँ पे लिखा था L I apple, L I orange, L I banana. तो यहाँ पे ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे नंबरिंग आ जाती है वन टू थ्री, इस हिसाब से आ गई है। इसी तरह वेजिटेबल्स, ये देखो ओ एल स्टार्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है L I onion, L I potatoes, L I radish, तो यहाँ भी नंबरिंग आ गई है। ये देखो वन टू थ्री। इसी हिसाब से यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स हैं, ये देखो ओ एल ई लिखा हुआ है हमने, तो लिस्ट आइटम कीबोर्ड लिखा हुआ है, माउस लिखा हुआ है, लाइट पेन, तो यहाँ भी नंबरिंग आ गई है वन टू थ्री। तो इस हिसाब से ओ एल का यूज़ करके हम यहाँ पे नंबरिंग सेट कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो हमने फ्रूट्स लिखे हुए हैं यहाँ पे ये जो नंबरिंग आए वो यहाँ पे अपर केस लेटर आए, जैसे वन की जगह ए आए, टू की जगह यहाँ पे बी आए, थ्री की जगह यहाँ पे सी आए। तो यहाँ पे वेजिटेबल में हमारे पास ये यहाँ पे वन ही आए, यहाँ पे टू आए, यहाँ पे थ्री आए, और यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स में हमारे पास यहाँ पे रोमन में यहाँ पे काउंटिंग आए। तो इसको कैसे करेंगे, तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ पे फ्रूट्स यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे ओ एल लिखा हुआ है, इसके आगे हम यहाँ पे लिखेंगे टाइप। टाइप लिखा है, इसके बाद इक्वल टू, तो इक्वल टू लिखने के बाद हमारे पास क्या आए, यहाँ पे अपर केस लेटर आए, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ए, ए बी सी इस हिसाब से यहाँ पे आए।
इसके बाद वेजिटेबल्स, वेजिटेबल्स में हमारे पास यहाँ पे नंबरिंग आए, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ओ एल के बाद टाइप के बाद इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे लिखेंगे वन। ये नंबरिंग यहाँ पे आए वन टू थ्री इसी हिसाब से आए। इसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स में हमारे पास यहाँ पे रोमन में यहाँ पे काउंटिंग आए, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ओ एल, इसके बाद लिखेंगे टाइप, इसके बाद लिखेंगे इक्वल टू, इसके बाद लिखेंगे रोमन में वन। ये रोमन में वन लिखा। वन लिखने के बाद जब हम इसकी आउटपुट देखेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, तो फ्रूट्स के लिए हमने यहाँ पे क्या स्टार्ट किया हुआ है, ये देखो O L type is equal to A, upper case letter हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ए बी सी इस हिसाब से आएगा। इसके बाद वेजिटेबल के लिए हमने यहाँ पे लिखा हुआ है O L type is equal to one, तो यहाँ पे वन टू थ्री इस हिसाब से आएगा। इसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स, यहाँ पे हमने लिखा हुआ है O L type is equal to Roman में वन, तो यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स में रोमन में यहाँ पे काउंटिंग आएगी। तो इसको करके देखते हैं। यहाँ पे फाइल पे गए, इसके बाद सेव पे क्लिक किया, ये सेव हो गया है। सेव करने के बाद अब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे। ये देखो रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो हमारे पास ये आउटपुट आ जाएगी। तो पहले के लिए हमने यहाँ पे क्या सेट किया हुआ है, ये देखो O L type is equal to A, तो यहाँ पे ये जो अपर केस लेटर आए ए बी सी इस हिसाब से आगे। इसके बाद दूसरे के लिए देखो वेजिटेबल्स के लिए हमने O L type is equal to one लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ये देखो वन टू थ्री इस हिसाब से आगे। इसके बाद यहाँ पे देखो कंप्यूटर पार्ट्स में हमने क्या स्टार्ट किया हुआ है, O L type is equal to one, one जो है रोमन में है, तो ये देखो यहाँ पे रोमन में यहाँ पे आ गया कीबोर्ड, यहाँ पे रोमन में वन, माउस यहाँ पे रोमन में टू, लाइट पेन यहाँ पे रोमन में थ्री। तो इस हिसाब से यहाँ पे हम ordered list सेट कर सकते हैं। इसके बाद आगे हम ये करेंगे कि ये जो यहाँ पे अपर केस लेटर आई हुआ है, ये लेटर यहाँ पे स्टार्ट हो बी से, बी, इसके बाद सी, इसके बाद डी, इसी हिसाब से आए। और यहाँ पे ये जो नंबरिंग है, यहाँ पे नंबरिंग फोर से स्टार्ट हो, फोर फाइव सिक्स। और इसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर पार्ट्स में यहाँ पे रोमन में यहाँ पे वन लिखा हुआ है, टू लिखा हुआ है, थ्री लिखा हुआ है। तो हम ये चाहते हैं कि ये रोमन में टू से स्टार्ट हो, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ए लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे स्टार्ट, ये स्टार्ट लिखा है, इसके बाद इक्वल टू, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे टू, तो ये टू लिखा। टू लिखने के बाद क्या होगा, यहाँ से बी से स्टार्ट होगा, बी, इसके बाद सी, इसके बाद डी। इसके बाद नीचे है वेजिटेबल्स, वेजिटेबल में हमने लिखा हुआ है O L type is equal to one. तो अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे वन से स्टार्ट ना हो, यहाँ पे स्टार्ट जो है फोर से हो, तो हम यहाँ पे लिखेंगे वन के बाद स्टार्ट, स्टार्ट लिखा, इसके बाद इक्वल टू, इसके बाद लिखेंगे फोर, ये फोर लिखा। फोर लिखने के बाद नीचे हम जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे कंप्यूटर पार्ट्स, तो यहाँ पे रोमन में वन लिखा हुआ है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो रोमन में हमने यहाँ पे काउंटिंग लिखी हुई है ये टू से स्टार्ट हो, ये कीबोर्ड के लिए टू आए, माउस के लिए थ्री आए, लाइट पेन के लिए फोर आए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे O L type is equal to one और स्टार्ट यहाँ पे करेंगे, ये स्टार्ट लिखा, इसके बाद इक्वल टू, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे टू, ये टू लिखा। टू लिखने के बाद अब हम इसको सेव करेंगे। ये देखो फाइल पे गए, सेव पे गए, ये सेव हो गई है। सेव होने के बाद हम इसको रिफ़्रेश करेंगे। ये देखो रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो हमने क्या किया था, यहाँ पे फ्रूट्स के लिए हमने यहाँ पे O L type is equal to A, start is equal to two, तो ये देखो टू से स्टार्ट हुआ है, ये बी सी डी इस हिसाब से आ गया। टाइप जो है अपर केस लेटर है, लेकिन जो स्टार्ट है वो टू से है, तो टू क्या है, बी, बी सी डी। इसके बाद ये नीचे देखो वेजिटेबल्स में O L type is equal to one, ये जो ओ एल टाइप है ये यहाँ पे नंबरिंग है, लेकिन स्टार्ट कहाँ से हो, फोर से। तो ये देखो यहाँ पे वेजिटेबल्स के लिए यहाँ से फोर से नंबरिंग आ गई है, फोर फाइव सिक्स। इसके बाद नीचे देखो ये कंप्यूटर पार्ट्स हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है O L type is equal to one, Roman में वन लिखा हुआ है, लेकिन रोमन में कहाँ से स्टार्ट हो, तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है टू। तो ये देखो कीबोर्ड के लिए यहाँ पे टू रोमन में आ गया, माउस के लिए यहाँ पे रोमन में थ्री आ गया, लाइट पेन के लिए यहाँ पे रोमन में फोर आ गया। तो इस तरह से ordered list का यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ओ एल के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।